मिठाई जो है ना हम सबको पसंद आते हैं और अगर इसमें रसमलाई की बात हो ना तो क्या ही बात है। लेकिन अगर आपको रसमलाई खानी है तो आपको रेस्टोरेंट या होटल में जाना पड़ेगा, तो घर में तो ये बन नहीं सकती। लेकिन अगर मैं कहूँ कि आप पाँच मिनट में इसे घर में बना सकते हैं, तब आप बनाओगे या नहीं? तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं कि कैसे बनती है। तो बहुत ही कम चीज़ों से सबसे पहले हम यहाँ पे ब्रेड ले लेंगे। तो हमने ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं और इस तरह से कट लगा लिया राउंड शेप में। तो आप देखोगे ना ये जो मिठाई बनने वाली है ना रसमलाई, जब आप मार्केट से खाते हो उसकी बराबरी की बनेगी, थोड़ा भी इधर या उधर की नहीं बनेगी। तो इसीलिए हमने क्या करना है, सबसे पहले इस तरह से ब्रेड को कट कर लेना है। तो आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे राउंड राउंड करके कट कर लिया है। तो अभी जो है ना ब्रेड के स्लाइसेस को हम साइड में रख देते हैं और इसमें जो रस डालेंगे उसको हम तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे अमूल ताज़ा का जो दूध आता है, मिल्क आता है, उसका यूज़ किया। अगर आप चाहें तो फ्रेश मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने 500 ग्राम ले लिया है। तो मैं इसे एक पतीले में पहले डाल दूँगी। ये जो मिल्क है ना ये काफ़ी गाढ़ी होती है तो मुझे ये बहुत पसंद है। आप कोई अलग अलग ब्रांड का भी यूज़ कर सकते हैं, वैसा नहीं है। तो अभी जो है ना हम यहाँ पे चीनी दे देंगे। चीनी आप अपने हिसाब से देना, जो क्वांटिटी जितना मीठा आपको पसंद है, क्योंकि हम दूध को थोड़ा रिड्यूस करेंगे। पकड़ लीजिए इसको हमने 500 ग्राम दूध रखा ना, तो इसे हम थोड़ा रिड्यूस करके करीब 300 ग्राम, 250 से 300 ग्राम करेंगे। तो इसमें मैंने एक इलायची दे दिया है। अगर आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी दे सकते हैं, मैंने साबुत ही डाला है। और इसमें मैंने एक मतलब घरेलू टेक्निक के लिए, मतलब ऐसे तो केसर वगैरह देते हैं तो अच्छा कलर आता है, ये वाली कलर आपको मिलेगी। और अगर केसर नहीं है तो उसका अल्टरनेटिव है, अगर आप फूड कलर है तो फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आप एक चुटकी हल्दी दे दो। आप मेरा बात मान लो, क्योंकि इसमें थोड़ा भी स्मेल नहीं आने वाली है कि हल्दी से स्मेल आएगी या कुछ कुछ भी नहीं आएगी। और इसका जो कलर है ना पूरा परफेक्ट कलर भी बन जाएगी। आपको दूध को अच्छी तरह से उबाल लेना है। और मैं साथ में और एक टिप्स देना चाहती हूँ, अगर आपको दूध को गाढ़ी करना है ना तो आप इसमें ना करीब एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को घोल के दे दे, तब जो आपकी रसमलाई का थिकनेस है ना बहुत अच्छी बनेगी और आपको दूध को बहुत ज़्यादा सुखाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, तो हमने इसे उबाल लिया है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे करीब आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर दे दिया था, जो स्किप हो गया वीडियो में, मैं नहीं दिखा पाई। और इसके बाद मैंने इसे जो ब्रेड के स्लाइसेस है इसके ऊपर पोर कर दिया। तो ये देखिए, ये बहुत जल्दी जो सारा दूध है ना अपने अंदर खींच लेती है और ये बहुत सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी बन जाती है। तो है ना ये बहुत ही सिंपल, और सच में ये अगर आप किसी को दोगे ना और अगर उनको पता नहीं कि आपने इसे घर पे बनाया है तो उसे पता ही, उनको पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने ब्रेड से बनाया है, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना पूरी मार्केट वाली रसमलाई की जैसी ही है। बहुत अच्छी मिठाई बनती है। आप इसे एक बार घर में ट्राई कीजिएगा, आपको भी पता चल जाएगा। तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हुई। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।